Student good morning, I hope आप सभी अच्छे होंगे। तो आइए देखें आपका एक्सरसाइज 8.2 के Trigonometry के किस तरीके से इन सभी सवालों को हम सॉल्व करेंगे। तो फर्स्ट क्वेश्चन है आपका, निम्नलिखित के मान निकालिए। तो देख सकते हैं आप क्वेश्चन साइन 18 और अपान कास 72 अंश, सेकेंड आपका टेन ट्वेंटी सिक्स यानी 26 डिग्री और कॉट बटे कॉट 64 डिग्री। इस तरीके के क्वेश्चन को सॉल्व करने का बिल्कुल आसान तरीका होता है। जब इस तरीके का आपको क्वेश्चन दिए हो तो दोनों रेशियो का यानी जो दो कोण दिए हों उन दोनों कोणों को अगर हमें जोड़ने पर 90 डिग्री का एंगल मिलता है तो इनमें से किसी एक को हम बिल्कुल आसानी से चेंज कर देंगे। तो देखें कैसे चेंज करेंगे। आइए फर्स्ट क्वेश्चन आप हम सॉल्व करते हैं। ये आप देख सकते हैं आपका फर्स्ट क्वेश्चन के लिए अगर सोल्यूशन करें तो साइन 18 डिग्री और कास 72 डिग्री, तो इन दोनों में आप फिर ये किसी एक को चेंज कर लो। तो स्टूडेंट आप देख सकते हैं साइन 18 अंश को क्या हम इस तरीके से लिख सकते हैं, साइन, ये साइन है एस आई यानी साइन 90 माइनस सेवेंटी टू यानी 90 में से अगर हम 72 को सब्ट्रैक्ट करेंगे तभी तो 18 के बराबर होगा। तो साइन यानी 18 मिलाना है तो 90 में से 72 को उठाएंगे तो क्या मिलेगा आपको, साइन 18 मिल जाएगा। इसी तरीके से कास 72, इसको आप नहीं चेंज करें, इन दोनों में से किसी एक को चेंज करना है तो आपने ये चेंज कर लिया। अब देख सकते हैं आपका कास, देखिए साइन 90 माइनस थीटा, साइन 90 माइनस हमने प्रीवियस लेक्चर में पढ़ा है कि साइन 90 माइनस थीटा किसके बराबर होता है, कॉस थीटा के। तो ये सेम फार्मूला हम यहाँ पे अप्लाई कर देंगे। तो साइन 90 माइनस थीटा किसके बराबर होता है, कॉस थीटा के। और थीटा का मान कितना है, 72, यानी थीटा का मान कितना डिग्री है, 72 डिग्री। तो हम लिख सकते हैं इसे साइन 90 माइनस थीटा किसके बराबर होता है, कॉस थीटा के, यानी ये हो जाएगा कॉस थीटा का मान कितना है, 72 यानी 72 डिग्री आपका हो गया। ठीक है, तो आप इसे नीचे है आपका कॉस 72 डिग्री आपका है ही है, तो इससे आप लिख सकते हैं। तो सेम सेम चीज़ें हैं, ऊपर नीचे क्या हो जाएंगे, ये कट जाएंगे, यानी आपका ये 1 मिल जाएगा फ्रेंड्स। इस तरीके से आप देखेंगे सेकेंड क्वेश्चन है आपका टेन ट्वेंटी सिक्स अपान कॉट आपका 64। तो अब यहाँ देखिए किसी एक को हम दोनों को पहले कोणों को ऐड करेंगे, अगर ये 90 डिग्री के बराबर हो रहे हैं तो इन दोनों में से किसी एक को चेंज कर लें। तो आज देखिए हम नीचे वाले को हम चेंज करेंगे कॉट को, तो आपको क्या करें टेन, अगर इसका हम सोल्यूशन करें, सोल्यूशन में देखेंगे इस टेन को हम इस तरीके से लिख सकते हैं 26 डिग्री अपान कॉट को क्या हम लिख सकते हैं, कॉट 90। अब बताएं 90 में से 90 में से क्या सब्ट्रैक्ट करें कि चौंसठ बच जाए। तो आप देख सकते हैं अगर हम 90 में से 26 को घटा दें, यानी 90 में से 26 को घटा दें तो आपका चौंसठ मिल जाएगा। तो हम देख सकते हैं 26 को अगर हम घटाएं तो आप देख सकते हैं स्टूडेंट, देखें आपको अगर ये क्लियर ना चल पा रहा हो कि हम कितना घटाएं, तो देखते हैं आप ये चौंसठ है, हमें ऊपर वाला लाना है, 26 को लाना है। तो आप देख सकते हैं अगर हम 90 में से 26 को घटा दें तो आपका बिल्कुल आसानी से चौंसठ बच जाएगा। तो यहाँ देख सकते हैं 90 माइनस छब्बीस को अगर घटा दिए चौंसठ के इक्वल हो जाएगा। तो यहाँ पे क्या हो जाएगा, ये आप बिल्कुल इसे लिख सकते हैं, यहाँ पे देख सकते हैं बिल्कुल आसानी से यहाँ देख सकते हैं ये किसके बराबर हो जाएगा, ये टेन ट्वेंटी सिक्स डिग्री के बराबर हो जाएगा। यहाँ पे बिल्कुल इसे देख सकते हैं। और यहाँ पे क्या हो जाएगा, ये भी काट नब्बे माइनस थीटा, काट नब्बे माइनस थीटा किसके बराबर होता है, टेन थीटा का, थीटा का मान कितना छब्बीस डिग्री। ये टेन से टेन क्या हो गया, ये पूरा कैंसिल हो जाएगा। इसका भी आंसर कितना मिल गया आपका, वन आपका इसका आंसर मिल गया। इसी तरीके से आप इसका भी चेंज कर लेंगे, कॉस अड़तालीस माइनस साइन बयालीस डिग्री, इन दोनों में किसी एक का, पहले इन दोनों को ऐड करेंगे, एंगल को देखेंगे 48 और 42 दोनों का मान कितना हो रहा है 90 डिग्री हो रहा है, किसी एक को चेंज कर लें। तो आइए देखते हैं हम इसे किस तरीके से सॉल्व करेंगे। अगर हम क्वेश्चन नंबर थर्ड की बात करें तो आपका कॉस 48 माइनस साइन 42 है, तो इन दोनों में देखें 48 और, अ, अगर हम 42 को ऐड करें तो 90 डिग्री हो रहा है, किसी एक को चेंज कर लें तो हम इसको चेंज कर लें कि आप कास 90, अब बताएं 90 में से क्या घटा दें कि ये 48 बच जाए, तो वहाँ पे अगर हम 42 को सब्ट्रैक्ट कर दें तो आपका क्या बच जाएगा 48। तो यानी सेम इसको हम इस तरीके से लिख लेंगे, किसी एक को चेंज करेंगे फ्रेंड्स, ठीक है। तो या 90 में से 42 यानी साइन, ये सूत्र बन जाएगा आपका कास 90 माइनस थीटा, कास 90 माइनस किसके बराबर है साइन थीटा के, और थीटा की वैल्यू कितनी है 42 डिग्री, और सेम इधर आपका 42 डिग्री था ही, ये देखेंगे 42 डिग्री में से 42 डिग्री घट जाएगा तो कितना बचेगा आपका, यहाँ देख सकते हैं बिल्कुल जीरो आंसर आ गया। इसी तरीके से आपका यहाँ देख सकते हैं सेम इसका भी आप कर लीजिए, इन दोनों में से यहाँ देख सकते हैं आप इस तो क्वेश्चन नंबर फोर को किस तरीके से सॉल्व करेंगे, कोसेक इकतीस डिग्री माइनस सेक 59 डिग्री, इन दोनों को ऐड करने पर 90 डिग्री हमें मिल रहा है, तो इन दोनों में से किसी एक को आप चेंज करके इसे आसानी से सॉल्व कर लेंगे। आपके लिए होमवर्क है, आप इसे आंसर निकाल कर कमेंट बॉक्स में ज़रूर से भेजें। नेक्स्ट क्वेश्चन किस तरीके से सॉल्व करेंगे, दिखाइए कि, यानी प्रूफ करना है आपको, दिखाइए कि टेन फोर्टी एट अड़तालीस डिग्री, टेन तेईस डिग्री, टेन बयालीस डिग्री और टेन सिक्सटी सेवन डिग्री, यानी सिक्सटी सेवन डिग्री आपका है, इक्वल टू वन के बराबर करना है आपको। तो आप यहाँ पे इसे किस तरीके से सॉल्व करेंगे, तो यहाँ पे लेफ्ट हैंड साइड है, इसे आपको प्रूव करना है। ये आपका हिस्सा जो है ये लेफ्ट हैंड साइड है भाग, ये आपका राइट हैंड साइड भाग है। तो यहाँ पे हमने सीखा कि Trigonometry में हम दो तरीकों से किसी सवाल को प्रूव कर सकते हैं। तो लेफ्ट साइड से वैल्यू को सॉल्व करें, राइट हैंड साइड आ जाए, या तो हम राइट हैंड साइड से सॉल्व करते हैं, हमारा लेफ्ट हैंड साइड आ जाए। यहाँ में आसानी होगी। इस तरीके का स्टूडेंट बहुत Important Question होता है, बच्चे इसमें कंफ्यूज हो जाता है किस तरीके के क्वेश्चन करेंगे। ये Important Question है, ये आपको एग्जाम में मिल सकता है इस तरीके के क्वेश्चन आप एक दो नंबर में, तो बिल्कुल ये आसान। तो आप लिखने का एक तरीका भी होना चाहिए आपका। तो लिखेंगे यहाँ पे left hand side is equal to, लिख लेंगे आपका टेन अड़तालीस, यहाँ पे आपका tan twenty three degree, tan forty two degree, अब यहाँ पे होगा टेन सिक्सटी सेवन डिग्री। हमने ये लेफ्ट हैंड साइड लिख लिया। अब यहाँ पर आप देख सकते हैं कि इन चार कोण वन टू थ्री फोर, इन चारों कोणों को हम इस तरह से एक पास लाएं, इस तरह से एक पास करें कि इन दो दो कोणों को जोड़ने पर 90 डिग्री का हो जाए। तब यहाँ देख सकते हैं अगर हम इसे 48 डिग्री और इस मल्टीप्लिकेशन का साइन है तो आप इधर उधर कहीं भी लिख सकते हैं, तो ऑर्डर का कोई सीक्वेंस नहीं होता। यहाँ पे आप लिख सकते हैं टेन फोर्टी टू डिग्री, अब इन दोनों को आप लिख सकते हैं टेन सिक्सटी सेवन डिग्री और इंटू टेन ट्वेंटी थ्री डिग्री, इन दोनों को पास लिखने। आप यहाँ हम देख सकते हैं अगर इन दोनों को कोणों को ऐड करें, इन दोनों कोणों को ऐड करें 90 डिग्री होता है, इन दोनों कोणों को ऐड करें तो ये भी 90 डिग्री होता है। तो यहाँ आप देख सकते हैं अब इन दोनों में से किसी एक को आपको चेंज कर देना, किसी एक को चेंज कर देंगे। अगर हम इसको चेंज करें तो आप इसे लिख सकते हैं टेन नब्बे में से क्या घटा दे अड़तालीस बजे, यानी हम बयालीस को अगर घटा दें तो अड़तालीस बज जाएगा। सेम इसको आप ऐसे रहने देंगे, चेंज नहीं करेंगे। सेम इसी तरीके से इन दोनों में किसी एक को हम तो इसको चेंज कर रहे हैं, नाइन्टी में से क्या घटा दें कि सिक्सटी सेवन बच जाए, यानी अगर हम ट्वेंटी थ्री को सब्ट्रैक्ट कर दें तो आपका सिक्सटी सेवन बच जाएगा। अब इसी तरीके से सेम इसको ऐसे ही रहने देंगे। तो देखें स्टूडेंट क्या हो जाएगा, ये ये टेन नब्बे माइनस थीटा, टेन नब्बे माइनस थीटा किसके बराबर है, तो कॉट थीटा, थीटा की वैल्यू कितनी है बयालीस डिग्री। इस तरीके से टेन ये आपका भी बयालीस हो जाएगा, ठीक है। तो अब यहाँ पे भी चेंज हो जाएगा, ये कितना हो जाएगा टेन ट्वेंटी थ्री डिग्री हो जाएगा। अब यहाँ कितना हो जाएगा आपका टेन ट्वेंटी थ्री डिग्री। इस तरीके से आप यहाँ फ्रेंड्स ये टेन ना होकर ये क्या हो जाएगा कॉट हो जाएगा, क्योंकि टेन नब्बे माइनस थीटा कॉट के बराबर होगा। इस तरीके से आप देखें इसको आप लिख सकते हैं, आपने फार्मूला पढ़ा होगा, चूंकि टेन टेन थीटा बराबर क्या होता है एक बटे कॉट थीटा, तो जहाँ जहाँ टेन है वहाँ आप क्या लिख सकते हो, आप एक बटे कॉट थीटा। तो यहाँ आप देखें कॉट फोर्टी फोर, टेन को क्या लिख सकते हो वन अपन क्या लिख सकते हो कॉट फोर्टी टू डिग्री। सेम इसी तरीके से कॉट ट्वेंटी थ्री डिग्री है आपका, ये रहने दें। टेन को हम क्या लिख दिया one upon cot twenty three degree. अब यहाँ देख सकते हैं ये आपका आसानी से सभी क्या हो जाएंगे, कैंसिल हो जाएंगे। सभी को अगर करेंगे यहाँ से ये आपका पूरा वन हो जाएगा, यहाँ सॉल्व करेंगे वन, यानी वन का वन मल्टीप्लाई करेंगे आपका ये राइट हैंड साइड आ गया फ्रेंड्स। इस तरीके से आप इसे प्रूव कर सकते हैं कि ये आपका सॉल्व क्या हो गया, सिद्ध हो गया स्टूडेंट। तो अब देखें इसे नेक्स्ट क्वेश्चन हम किस तरीके से सॉल्व करेंगे, टू के किस तरीके से सॉल्व करेंगे। यहाँ पे भी आपको प्रूव करना है कि लेफ्ट हैंड साइड आपका जीरो लाना है, राइट हैंड साइड जीरो लाना है। तो आप क्या करेंगे, इसे आप लेफ्ट हैंड साइड लिखेंगे, लेफ्ट हैंड साइड लिख लेंगे cos thirty eight degree cos fifty two degree minus sine thirty eight degree. इस तरीके से आपका होगा साइन फिफ्टी टू डिग्री। ये आपने लेफ्ट हैंड साइड लिख लिया। अब फ्रेंड यहाँ देखेंगे इन दोनों कोणों का योग नब्बे डिग्री हो रहा है, यहाँ पे भी नब्बे डिग्री हो रहा है। तो इन दोनों में किसी एक को आपको दोनों को चेंज कर दें तो ये वाला पार्ट आपका आ जाएगा। इन दोनों को अगर हम चेंज कर देखें फ्रेंड इसे लिख सकते हैं आप क्या, कॉस नाइन्टी माइनस, अगर हम नब्बे में से क्या सब्ट्रैक्ट करें कि थर्टी एट बच जाए, यानी फिफ्टी टू को घटा दें तो आपका इतना बच जाएगा। सेम इसी तरीके से यहाँ पे भी इसको भी चेंज कर दें, अगर इसको हम चेंज कर दें नब्बे, नब्बे में से क्या घटाएंगे फिफ्टी टू बच जाए, यानी थर्टी एट। तो आप देख सकते हैं ये भी चेंज हो गया। सेम इस, इस साइड को आप बिल्कुल ऐसे रहने दें, इसे आप ऐसे लिखने। अब आप देखेंगे ये किस में बदल जाएगा, साइन कास नब्बे माइनस थीटा किसके बराबर होता है, साइन थीटा के, तो साइन थीटा, थीटा का मान है फिफ्टी टू डिग्री। इसी तरीके से क्या होगा, ये कास नब्बे माइनस थीटा किसके बराबर होता है, साइन थीटा के, यानी अड़तीस डिग्री का हो गया। इस तरीके से आपका ये कितना हो जाएगा थर्टी, ये आपका अड़तीस हो गया, ये भी आपका कितना बावन डिग्री हो गया, ठीक है। तो अब देखें आप इसे सीक्वेंस में लिख लें। देखिए यहाँ पे थर्टी एट को आप इस तरीके से बिल्कुल लिख सकते हैं, फिर यहाँ पे लिख सकते हैं बावन को यहाँ लिख सकते हैं, माइनस यहाँ पे आप क्या लिख सकते हैं, ये सेम इस तरीके से आप बिल्कुल इसे लिख सकते हैं। तो आप देख सकते हैं दोनों के फार्मूले क्या हैं, दोनों आपस में क्या है, सेम सेम है। तो जब भी सेम सेम हो तो दोनों सब्ट्रैक्ट होंगे, घट के कितना मिलेगा जीरो, यानी आपका ये राइट हैंड साइड आ गया। आप इसे बिल्कुल आसानी से प्रूव कर सकते हैं। चलिए आइए देखते हैं क्वेश्चन नंबर थर्ड क्या है आपका। यदि tan two A equal to cot A minus अट्ठारह डिग्री जहां टू एक न्यून कोण हो तो ए का मान ज्ञात कीजिए। फ्रेंड्स आपको पता चाहिए, होना चाहिए कि न्यून कोण क्या होता है। न्यून कोण यानी नब्बे अंश से जो भी कोण कम होते हैं उसे हम लोग न्यून कोण कहते हैं। तो आपको ए के मान ज्ञात करना है, ठीक है। तो चलिए आप इसे किस तरीके से सॉल्व करेंगे, बिल्कुल ही आसान है। तो देखें हम इसे सोल्यूशन में करेंगे सॉल्व। तो आप यहाँ पे लिखेंगे इसे सोल्यूशन के लिए, देखें ये आप इसे लिख सकते हैं कि दिया हुआ है आपका tan two A, tan two A दिया है किसके बराबर है, tan two A cot A minus अट्ठारह डिग्री के बराबर है। तो आप यहाँ देख सकते हैं। तो अब क्या हम इसे इस टेन टू ए को, टेन टू ए को क्या लिख सकते हैं, कॉट नब्बे नब्बे माइनस टू ए, क्योंकि हम जानते हैं कि कॉट नब्बे माइनस थीटा किसके बराबर होता है, टेन थीटा के। तो यानी आपका ये फार्मूला बन गया कॉट नब्बे माइनस थीटा किसके बराबर होता है, टेन टू थीटा के। जैसे आपने पढ़ा होगा कि कॉट नब्बे माइनस थीटा किसके बराबर होता है, टेन थीटा के। तो सेम उसी तरीके से तो हम इस टेन थीटा के जगह हम क्या लिख सकते हैं, ये इतना ही लिख सकते हैं। तो यहाँ पे देखेंगे थीटा की वैल्यू को ना टू ए है, तो इस तरीके से हमने लिख दिया। सेम किसके बराबर है, कॉट ए माइनस अट्ठारह डिग्री के बराबर है। तो यहाँ आप देख सकते हैं फ्रेंड, जब भी इस तरीके का आपको सिचुएशन आ जाती है तो ये कॉट से कॉट, ये कॉट से कॉट कैंसिल हो जाएगा। तो इधर 90 degree minus two A equal to A minus अट्ठारह डिग्री बचेगा। तो आप देख सकते हैं, आप इस माइनस टू को उस तरफ ट्रांसफ़र करिए और इस माइनस अट्ठारह को इस तरफ लाएं, तो 90 डिग्री है, ये माइनस है तो इधर आएगा आपका क्या होगा, प्लस हो जाएगा, अट्ठारह हो जाएगा। और आपका ए इधर फ्रेंड था, ये माइनस टू इधर ट्रांसफ़र होगा तो ये प्लस टू ए हो जाएगा। यहाँ देख सकते हैं टू ए और थ्री ए मिलकर एक ए मिलकर कितना हो जाएगा आपका थ्री ए, यानी टू ए प्लस ए मिलकर थ्री ए हो जाएगा। आप अगर इसे ऐड करेंगे तो आपका कितने कितने डिग्री हो जाएगा आपका, अब आप देख सकते हैं 108 डिग्री का कोण हो गया। अब इसमें आप क्या करेंगे, डिवाइड कर देंगे, यानी ए, ए आपका इक्वल टू क्या हो जाएगा, यहाँ पे थ्री की वैल्यू आ जाएगी, थ्री यहाँ आ जाएगा, इस यहाँ पे देख सकते हैं, यहाँ पे लिख सकते हैं इसे, यहाँ पे लिख लें तो आपका जो ये थ्री है इसके नीचे आ जाएगा, यहाँ लिख देंगे थ्री, इसे काट देंगे, ये थ्री टाइम में जाएगा तीन का नौ और थ्री यहाँ पे नौ गया, एक बचा अट्ठारह, तीन छक अट्ठारह होता है। यहाँ आप लिख सकते हैं, यानी आप देख सकते हैं ए का मान कितना आएगा, छत्तीस डिग्री का मान आ गया। यहाँ बिल्कुल इसे आसानी से सॉल्व कर सकते हैं। देखिए क्वेश्चन नंबर फोर, यदि tan A equal to cot B तो सिद्ध कीजिए कि, प्रूव कीजिए कि ए प्लस बी बराबर नाइन्टी डिग्री होता है। आपको ये प्रूव करना है। तो यहाँ पे किसे सॉल्व करेंगे किस तरीके से, आपको सॉल्यूशन में दिया है क्वेश्चन आपको कि tan tan A equal to cot B दिया हुआ है, ये दिया हुआ है आपको। आप देखिए फ्रेंड्स क्या इसे लिख सकते हैं, चूंकि कॉट जो कॉट को कॉट बी बराबर क्या लिख सकते हैं, कॉट बी को हम क्या लिख सकते हैं कि आप इस तरीके से लिख सकते हैं टेन नब्बे माइनस बी, क्योंकि टेन नब्बे माइनस थीटा किसके बराबर होता है, कॉट थीटा के, तो कॉट थीटा की वैल्यू क्या बी है, तो हम बिल्कुल इसे इस तरीके से लिख सकते हैं। तो चलें देखिए क्या हो जाएगा आपका ये, तो अब हम यहाँ पे लिख सकते हैं tan A equal to tan नब्बे माइनस क्या लिख सकते हैं बी। देखिए ये कैसे लिखा गया, क्योंकि हमने अभी सीखा है कि टेन ए बराबर कॉट बी, तो कॉट बी की जगह हमने क्या लिख दिया, इतना हिस्सा लिख दिया, कॉट बी की जगह ये इतना लिख दिया, तो टेन ए पहले से आपका था तो कॉट बी की जगह हमने इतना लिख दिया, तो आपका ये हो गया tan equal to tan नब्बे नब्बे माइनस बी, ये टेन से टेन कैंसिल हो जाएगा, ए इक्वल टू नाइन्टी डिग्री माइनस बी, तो बी इस तरफ ट्रांसफ़र हो जाएगा, तो ये माइनस है तो प्लस हो जाएगा, ये आपका किसके बराबर हो जाएगा, 90 डिग्री के बराबर होगा। इस तरह से आप बिल्कुल इसे देख सकते हैं, आपका ये प्रूफ होगा सवाल, आप इसे सीख सकते हैं आसानी से और इसे आप कॉपी में राइट डाउन करें। चलिए देखें क्वेश्चन नंबर फाइव, इसे किस तरीके से सॉल्व करेंगे। आप देख सकते हैं क्वेश्चन नंबर फाइव है हमारा, यदि sec four A equal to cosec A minus बीस डिग्री, जहां फोर एक न्यून कोण है तो ए का मान ज्ञात कीजिए। बिल्कुल उसी तरीके सेम करेंगे। न्यून कोण का भी मैंने पिछले क्वेश्चन में बताया है कि न्यून कोण मतलब नब्बे डिग्री से कम कोण को हम लोग न्यून कोण कहते हैं। इसे किस तरह सॉल्व करेंगे, सेम प्रीवियस की तरह आप अगर ये क्वेश्चन आपको सॉल्व किए हैं तो आप बिल्कुल इसे सॉल्व कर सकते हैं। आप देखें किसी तरीके से सॉल्व करेंगे इसे। देखिए आपको दिया है sec four A equal to cosec A minus twenty degree, ये दिया हुआ है। तो आप क्या इसे इस कोसेक के जगह आप ये लिख सकते हो क्या, सेक ए बराबर क्या होता है, सेक ए बराबर क्या आप लिख सकते हो, कोसेक 90 माइनस फोर ए। जिस तरीके से अगले पिछले सवाल में हमने क्वेश्चन लगाया कि आप देख सकते हैं कोसेक 90 माइनस थीटा, कोसेक 90 माइनस थीटा किसके बराबर होता है, सेक थीटा के, थीटा के मान फोर है तो यहाँ भी फोर है, तो यानी हमें जहाँ सेक फोर ए लिखा वहाँ बिल्कुल इतना लिख सकते हैं। तो ये आपका फार्मूला हो गया। तो जहाँ सेक है यहाँ क्या लिख सकते हैं, सेक ए इतना, यानी क्या लिख सकते हैं आप, कोसेक 90 माइनस फोर ए, ये आपका फोर ए है, equal to cosec A minus twenty degree. अब यहाँ कोसेक से कोसेक कैंसिल हो जाएगा इस तरीके के। तो अब देखेंगे क्या मिलेगा आपको, यह मिलेगा 90 degree minus four A equal to A minus twenty degree. तो अब यहाँ देखिए ये ट्वेंटी डिग्री इस तरफ कर दें, ये ट्वेंटी डिग्री इस कर, तरफ कर दें और ये जो माइनस फोर ए उस तरफ कर दें, तो ये इधर कर देंगे नाइन्टी डिग्री और ये आपका हो जाएगा कितना ट्वेंटी डिग्री। इस तरीके से आपको ये आपका इधर हो जाएगा, ये ए है प्लस ये इधर माइनस इधर आएगा तो क्या होगा प्लस फोर ए हो जाएगा। ये कितना मिलेगा आपको स्टूडेंट, ये मिलेगा आपको फाइव ए, ये फाइव ए मिलेगा। और यहाँ आप देख सकते हैं आपको ये देखिए माइनस था, ये इधर आ गया तो क्या होगा, ये प्लस हो जाएगा। तो आपको मिलना है एक सौ दस डिग्री का। अब एक सौ दस डिग्री है, आप देख सकते हैं आपको यहाँ पे ए का मान निकालना है। ए का मान किस तरीके से निकलेगा, तो आप फाइव को इस तरफ ट्रांसफ़र कर देंगे तो वन इसके नीचे चला जाएगा, फाइव से इसे डिवाइड कर देंगे। जब फाइव से इसे डिवाइड करेंगे टू और यहाँ पे इलेवन बचा है, फिर कितने बार में जाएगा आपका बाईस। तो आप देख सकते हैं यहाँ पे ये बाईस बार में चला गया, यानी आपका ए का मान कितना निकल गया, ए का मान आपका बाईस डिग्री आ गया, यही आपका क्या हो जाएगा, आंसर हो जाएगा फ्रेंड। आप इसे बिल्कुल आसानी से सॉल्व कर सकते हैं, देख सकते हैं। आइए देखते हैं आपका क्वेश्चन नंबर सिक्स क्या है। क्वेश्चन नंबर जो सिक्स है वो बहुत Important Question है, आपके एग्जाम में ये क्वेश्चन आने की संभावना हंड्रेड परसेंट है। आप इस तरीके के क्वेश्चन बिल्कुल आ सकते हैं और ये क्वेश्चन पिछले दो से तीन सालों में पूछा गया है। ये बहुत ही Important Question है, इसे किस तरीके से सॉल्व करेंगे आप देख सकते हैं। यहाँ पे आपके क्वेश्चन क्या है, तो अगर इसे हम सॉल्व करें तो देखें किस तरीके से हम इसे सॉल्व कर सकते हैं। तो यहाँ आप देखें, यदि ए बी तथा ए बी तथा सी त्रिभुज ए बी सी के अंतःकोण हो तो दिखाइए कि इतना बराबर इतना। तो यदि ए बी सी त्रिभुज ए बी सी के अंतःकोण हो, यानी एक त्रिभुज है, एक त्रिभुज है उसके अंतःकोण है, तो इसे किस तरीके से हम सॉल्व करेंगे। तो आप देख सकते हैं इसे यहाँ पे किस तरीके से इसे हम सॉल्व करेंगे। एक हमने त्रिभुज बना लिया इस तरीके से। अगर यहाँ आप देखें ए बी ए सी यानी ये कोण है, अंतःकोण है, तो यहाँ पे आपको दिया हुआ सोल्यूशन की बात करें तो यहाँ पे दिखा कोण ए प्लस कोण बी कोण प्लस कोण सी। ये हम जानते हैं स्टूडेंट की होता है त्रिभुज के तीनों कोणों का योग क्या होता है, एक सौ अस्सी डिग्री का होता है। तो अब यहाँ पे फ्रेंड्स क्या होगा, हमें यहाँ देखेंगे हमें प्रूव क्या करना है, sine B plus C divided by two equal to cos A upon two. तो अब यहाँ पे क्या करेंगे, हमें सिर्फ यहाँ कोण बी और कोण सी को रखना है और ये जो कोण है उस तरफ ट्रांसफर कर देंगे तो एक सौ अस्सी माइनस कोण ए के बराबर हो जाएगा। तो यहाँ पे फ्रेंड्स हमें यहाँ देख रहे हैं नीचे टू चाहिए, तो हम क्या कर देंगे दोनों साइड यानी इस साइड और इस साइड दोनों साइड क्या करेंगे दो का क्या कर देंगे भाग कर देंगे। यहाँ भी भाग कर दिए दो का, यहाँ भी भाग कर दिए, तो ये दो दो कट जाएगा, फिर भी कोई सवाल में इफेक्ट नहीं पड़ेगा। तो आप दो ने इधर तरफ दो का भाग कर दिए, इधर दो का भाग कर दिए। तो अब क्या करेंगे आप इस साइड में आपको क्या लिखना पड़ेगा, यहाँ पे आप लिखेंगे दोनों पक्षों में, यहाँ पे लिखेंगे आप कि दोनों पक्षों में, यहाँ बिल्कुल आप देख सकते हैं किस तरीके से इसे लिखेंगे। यहाँ आप देखें, अब इस, इस तरफ क्या करेंगे आप दोनों में लिखेंगे दोनों पक्षों में, दोनों, दोनों पक्ष मतलब ये साइड और ये साइड, दोनों पक्षों में साइन का, साइन का गुणा करने पर, जब साइन का गुणा करेंगे तो देखिए आपको मिलेगा क्या, नहीं पता, यहाँ पे भी साइन हो जाएगा, इस तरफ भी क्या होगा आपका साइन हो जाएगा।
एक सौ अस्सी माइनस कोण ए अपान टू। तो यहाँ पे स्टूडेंट देख सकते हैं आपका ये कोण है। अब इसे लिखने का तरीका है, हम कोण को हटा देंगे तो आप इसे इस तरीके से लिख सकते हैं sine sine B plus C divided by two equal to, यहाँ आप क्या करेंगे स्टूडेंट, यहाँ देख सकते हैं यहाँ पे इसको हम देखें दो टर्म लिखा हुआ है, एक सौ अस्सी माइनस एक कोण ए लिखा हुआ था, आप इसे लिख सकते हैं एक सौ अस्सी डिवाइडेड बाई टू माइनस, अब यहाँ आप लिख सकते हैं ए अपान कोण को हम हटा देंगे, सिंबल तरीका को यहाँ पर टू कर सकते हैं, क्योंकि फ्रेंड्स आपको पता है जब भी दो फ्रैक्शन का हर यानी बराबर रहता है तभी हम उसको अंश को जोड़ते हैं या घटाते हैं। हम इसको हम इस तरीके से बिल्कुल लिख सकते हैं। तो देखिए ये क्या हो जाएगा, ये आपका कट जाएगा ये नब्बे टाइम में, तो यहाँ पे आप देख सकते हैं आपका ये आंसर हो जाएगा sine B plus C divided by two, ये आपका देखिए क्या मिलेगा साइन नब्बे माइनस ए अपान क्या होता है टू। तो अब देखिए क्या होगा, कास नब्बे माइनस थीटा, कास नब्बे माइनस थीटा किसके बराबर होता है कॉस ए के, कॉस थीटा यानी कॉस थीटा, थीटा की वैल्यू का ए बाई टू, यानी बिल्कुल आप इसे लिख सकते हैं क्या कॉस ए बाई टू, और आपका ये पहले से इसी तरीके से था B plus C divided by two. ठीक है फ्रेंड, आपका ये प्रूफ होगा बिल्कुल आसानी से। आप इसे एक बार और देख सकते हैं। देखिए क्या है क्वेश्चन नंबर, इसे इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, इस वजह से मैं आपको इसको रिपीट कर दे रहा हूँ। यदि ए बी सी त्रिभुज ए बी सी के अंतःकोण है, यानी एक त्रिभुज है इसके अंतःकोण ए बी सी है, तो आपको करना है प्रूफ है कि sine B plus C upon two equal to cos A upon two. तो हम जानते हैं इस सोल्यूशन में क्या करेंगे, हम जानते हैं त्रिभुज के तीनों कोणों का योग यानी कोण ए प्लस कोण बी प्लस कोण सी, तीनों को कोणों का मान कितना होता है एक सौ अस्सी डिग्री होता है। तो यहाँ पे क्या है, हमें देखेंगे हम किस तरीके से हमें प्रूव करना है कि sine B plus C by two, तो हमें बी प्लस सी को इस तरफ रखना पड़ेगा और ए को हमने इधर ट्रांसफर कर दिया तो माइनस ए हो गया। ये फ्रेंड्स कोण बी कोण सी, ये लिखने का तरीका है कोण बी कोण सी। तो अब क्या करेंगे, इस तरीके से हमने इसे लिख लिया। अब आप देखेंगे हमें दो की ज़रूरत है, तो हम यहाँ पे दो से अपने से यहाँ पे भी दो का गुणा करेंगे तो यहाँ पे भी दो का गुणा करेंगे, जिससे ये दो दो कैंसिल होके इस पूरे क्वेश्चन पर कोई इफेक्ट ना पड़े। तो आप देख सकते हैं इस तरीके हुआ। अब देख सकते हैं हमें साइन की ज़रूरत है, तो हम देखेंगे हमारा ये लेफ्ट हैंड साइड और राइट हैंड साइड दोनों पक्षों में लिखेंगे, दोनों पक्षों में साइन का गुणा करने पर हमने क्या कर दिया, दोनों पक्षों में यानी इसमें और इसमें साइन का क्या कर दिया हमने गुणा कर दिया। तो हम देख सकते हैं यहाँ कोण बी कोण सी है, तो इसे हम इस तरीके से बिल्कुल लिख सकते हैं, कोण का साइन हटाकर इस तरीके से यहाँ पे बिल्कुल है। यहाँ पे भी क्या कर सकते हैं, साइन एक सौ अस्सी माइनस कोण ए है, तो हमने क्या किया एक सौ अस्सी बटे टू कर दिया और यहाँ पे माइनस ए बटे भी टू कर दिया, क्योंकि आपको पता है जब भी दो टर्म होते हैं जो उसका हर रहता है हम उसको सेपरेट भी अलग अलग कर सकते हैं। हमने इसे अलग अलग कर दिया, तो यहाँ देख सकते हैं आप ये कैंसिल हो जाएगा, यहाँ आप देख सकते हैं ये आपका क्या होगा, एक सौ अस्सी जो दो से नब्बे टाइम में कैंसिल हो जाएगा और माइनस ए बाई टू बचेगा। तो यहाँ पे आपका एक सूत्र बन गया है साइन नब्बे माइनस थीटा, साइन नब्बे माइनस थीटा किसके बराबर होता है, कॉस थीटा के बराबर होता है। इस तरीके से ये sine B plus C by two यानी दोनों को हम बिल्कुल प्रूव कर चुके हैं जिस तरीके आपके क्वेश्चन में कहा गया था। तो चलिए देखते हैं क्वेश्चन नंबर सेवन आपका sine sixty seven degree plus cos seventy five degree को जीरो और फोर्टी फाइव डिग्री के, के बीच के कोणों के त्रिकोणमितीय अनुपातों के पदों में व्यक्त कीजिए। आप इसे फिर से पढ़ लें कि sine sixty seven plus cos seventy five को जीरो डिग्री और फोर्टी फाइव डिग्री के बीच के कोणों के त्रिकोणमितीय अनुपात के पदों में व्यक्त कीजिए। तो इसे चलें देखें किस तरीके से हम व्यक्त करेंगे। तो यहाँ पे स्टूडेंट इसका अगर हम सोल्यूशन करें बिल्कुल आसान है, तो आप इसे लिख सकते हैं sine sixty seven plus cos seventy five degree. आप इसे जीरो और फोर्टी फाइव के बीच में कोण बनाने हैं तो क्या आप इसे लिख सकते हैं साइन नब्बे, नब्बे में से किस डिग्री को घटाएं कि ये आपका सिक्सटी सेवन बच जाए, तो आप अगर हम ट्वेंटी थ्री डिग्री को घटा दें तो सिक्सटी सेवन बच जाएगा। इसी तरीके से सेम इसको भी हम कॉस क्या नब्बे में से सब्ट्रैक्ट कर दें कि सेवेंटी फाइव बच जाए, यानी पंद्रह डिग्री घटा दें तो आपका ये आपका सेवेंटी फाइव डिग्री हो जाएगा। तो आप यहाँ देख सकते हैं साइन नब्बे माइनस थीटा, साइन नब्बे माइनस थीटा आपने प्रीवियस लेक्चर में पढ़ा है कि साइन नब्बे माइनस थीटा किसके बराबर होता है, कॉस थीटा के। कॉस थीटा की वैल्यू कितनी है यहाँ पे ट्वेंटी थ्री डिग्री है, प्लस यहाँ पे क्या हो गया कॉस नब्बे माइनस थीटा, कॉस नब्बे माइनस थीटा किसके बराबर होता है साइन थीटा का, थीटा की वैल्यू कितनी है पंद्रह डिग्री। तो यानी आप देख सकते हैं यहाँ पे जो हमारा कोण आया, चूंकि आप देख सकते हैं कि साइन, साइन नब्बे माइनस थीटा किसके बराबर होता, ये कॉस थीटा के बराबर हुआ था, ये जो सूत्र लगा था सेम इसी तरीके से एक सूत्र यहाँ पे भी लगा हुआ था, क्योंकि कॉस नब्बे माइनस थीटा किसके बराबर था, साइन थीटा के बराबर था। इस दोनों सूत्रों का यूज करके हमने ये लिख लिया। तो आप देख सकते हैं दोनों कोण आपका क्या हो गया यहाँ पे, यहाँ पे बिल्कुल आप इसे आसानी से लिख सकते हैं, चूंकि तेईस डिग्री तथा तेईस डिग्री तथा पंद्रह डिग्री दोनों ही दोनों ही कोण दोनों ही कोण जीरो डिग्री और जीरो डिग्री और किस डिग्री के पैंतालीस डिग्री के बीच के बीच के कोण बीच के कोण हैं। बिल्कुल आप इसे लिख सकते हैं। ठीक है फ्रेंड्स, आप इस तरीके से इसे सॉल्व कर सकते हैं। अब बिल्कुल आसानी से आप देख सकते हैं, यानी जो आपका एक कन्वर्जन हो गया, यानी इसको आपको चेंज करना था, चेंज करना था किसमें, जीरो और पैंतालीस के बीच में। आप देख सकते हैं ट्वेंटी थ्री डिग्री और ये फिफ्टीन डिग्री आ गया, तो आप बिल्कुल जीरो और फोर्टी फाइव के कोण के बीच में आप इस तरीके से इससे बिल्कुल सॉल्व कर सकते हैं।
आई होप आपको ये वीडियो लेक्चर हमारा समझ में आया होगा। इस तरीके से हमने प्रश्नावली 8.3 के सारे क्वेश्चन को सॉल्व कर लिए। अब हम प्रश्नावली 8.4 को क्वेश्चन को सॉल्व करेंगे। अगर हमारी वीडियो आपको अच्छी लगी तो हमारी वीडियो को सब्सक्राइब करें, लाइक करें और ज़्यादा से ज़्यादा अपने फ्रेंड में शेयर करें। Thank you watching to my video.